क्या दोस्तों आप भी 8 ball pool में अपना facebook अकाउंट लिंक करना चाहते हो? क्या आपको नहीं पता कि 8 ball pool में अपना facebook अकाउंट लिंक कैसे किया जाता है? तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप कैसे 8 ball pool में अपना facebook अकाउंट लिंक कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो शुरू करते हैं।
लेकिन उससे पहले दोस्तों मैं आपको बता दूं, अगर आप इस चैनल पर नए आते हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर देना और साथ ही में बेल आइकन को प्रेस करके ऑल का ऑप्शन सिलेक्ट कर लेना, ताकि हम जो भी वीडियोस डालें उसका नोटिफिकेशन आप तक तुरंत मिल सके।
दोस्तों 8 ball pool में अपना facebook अकाउंट लिंक करने के लिए सबसे पहले आपको क्या करना पड़ेगा, आपको 8 ball pool का गेम डाउनलोड करना पड़ेगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं अभी हमने 8 ball pool का गेम डाउनलोड कर दिया है। अभी इस समय आपको facebook अकाउंट अटैच करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, सिंपल से इस गेम को ओपन कर लेना है। जैसे कि आप लोग देख सकते हैं अभी हमने इस गेम को ओपन कर दिया है। गेम को ओपन करने के बाद थोड़ी सी ये लोडिंग लेगा, जैसे कि आप लोग देख सकते हैं। लोडिंग लेने के बाद इसका इंटरफेस इस तरह से आपको नजर आएगा। अभी आपको facebook से इस गेम को लिंक करने के लिए क्या करना पड़ेगा, इधर आपको एक ऑप्शन मिलेगा लॉग इन विथ facebook का, तो आपको सिंपल से लॉग इन विथ facebook के ऊपर क्लिक कर देना है। लॉग इन विथ facebook के ऊपर क्लिक कर देने के बाद थोड़ी सी ये लोडिंग लेगा, जैसे कि आप लोग देख सकते हैं अभी हमारा पूल गेम का अकाउंट लोडिंग ले रहा है, तो आपको थोड़ा वेट करना पड़ेगा। वेट करने के बाद दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा और इधर नीचे लिखा मिलेगा आपको कंटिन्यू एज विशाल। ठीक है, तो आपको सिंपल से कंटिन्यू एज विशाल के ऊपर क्लिक कर देना है। कंटिन्यू एज विशाल के ऊपर क्लिक कर देने के बाद थोड़ी ये लोडिंग लेगा। लोडिंग लेने के बाद इधर नीचे कनेक्टिंग का ऑप्शन आपको दिखाएगा, जैसे कि आप लोग देख सकते हैं। अभी दोस्तों हमारा facebook से पूल गेम लिंक हो चुका है, जैसे कि आप ऊपर भी देख सकते हैं यू लॉग इन आ चुका है हमें। तो दोस्तों इस तरह से आप भी 8 ball pool में अपना facebook का अकाउंट लिंक कर सकते हैं। जैसे कि आप लोग देख सकते हैं अभी हमारा 8 ball pool का गेम लिंक हो चुका है facebook से।